कैसे हैं आप सभी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी सेहत का ख्याल रख रहे होंगे। हम लोग का ये बैच जो स्टार्ट हुआ, ये आपके टीजीटी पीजीटी एग्जामिनेशन जो होते हैं COMPUTER SCIENCE के, COMPUTER SCIENCE के, चाहे आप कोई भी एग्जामिनेशन ले लो, चाहे वो केंद्रीय विद्यालय का एग्जामिनेशन ले लो, नवोदय विद्यालय का एग्जामिनेशन ले लो, या फिर आप कोई भी स्टेट एग्जामिनेशन ले लो, या फिर आप टीजीटी लेवल के कोई भी टीचर्स के एग्जामिनेशन ले लो जो कि COMPUTER SCIENCE के लिए होते हैं, उन सारे एग्जामिनेशंस के लिए ये बैच आपके लिए क्या है, रामबाण है। क्या है, रामबाण है। इसमें हम लोग जीरो से लेकर हायर लेवल तक एक कॉम्प्रिहेंसिव बैच आपके लिए लेकर आए हैं, ताकि आपके हर एक डाउट, हर एक टॉपिक्स एकदम एक नंबर तरीके से कंप्लीट हो और आपके डाउट क्लियर हो और आप एक अच्छे तरीके से एक जगह फ्री ऑफ कॉस्ट में अपनी तैयारी को लेकर चलें, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। प्लस आपको पीडीएफ भी फ्री में मिल रहा है। और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि अगर आप जब इन सारे वीडियोज को समझोगे, ध्यान से देखोगे, खुद से पढ़ोगे थोड़ा, तो आपके हर एक क्वेश्चन सॉल्व होने लगेंगे। ऑलराइट, ये जो कोर्स है मैंने बहुत सारे प्लेटफॉर्म जो कि हायर प्लेटफॉर्म्स हैं, जो कि बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं, उन पर मैंने देखा और देखा कि COMPUTER SCIENCE में मतलब एक कॉम्प्रिहेंसिव बैच कोई नहीं ले आ रहा है। जो भी नोटिफिकेशन आ रहा है फिर बैच लेके आ रहे हैं और मतलब तुरंत तुरंत कुछ भी पढ़ा के ख़त्म कर दे रहे हैं। तो हम लोगों ने सोचा क्यों नहीं एक बैच चालू किया जाए कि जो कि जीरो से स्टार्ट हो और हायर लेवल पे जाए। ऑलराइट, सो आपको ये सब बातें समझ में आई होंगी। ये हमारा क्लास नंबर फाइव है, इससे पहले चार क्लास हो चुके हैं। आप हमारे चैनल पे जाके वो सारे वीडियोस देख सकते हैं। ऑलराइट, चलिए आगे चलते हैं। तो आज हम लोग कॉम्बिनेशनल सर्किट के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने अलजेब्रिक आइडेंटिटीज, कार्नोग मैप और मिनिमाइजेशन ऑफ कैसे होता है, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, कुछ शॉर्ट ट्रिक, वो सारे हम लोगों ने पिछले वीडियो में कवर कर लिया है। ऑलराइट, तो आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं, कॉम्बिनेशनल सर्किट के बारे में जानने वाले हैं। किसके बारे में? कॉम्बिनेशनल सर्किट के बारे में आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। तो क्या होता है उसके बारे में हम समझते हैं, कॉम्बिनेशनल सर्किट है क्या। तो क्या बोलता है, a combinational circuit is a connected arrangement of logic gates with a set of inputs and outputs. क्या बोलता है, कॉम्बिनेशनल सर्किट क्या है, अरेंजमेंट ऑफ लॉजिक गेट्स है और मेरे पास कुछ इनपुट का सेट है और कुछ आउटपुट सेट है, ठीक है। At any given time the binary values of outputs are function of binary combination of inputs, ठीक है। और इसका ये ब्लॉक डायग्राम देखो, मेरा इनपुट क्या बोलता है, बाइनरी वैल्यू हो सकता है, बाइनरी वैल्यूज। मैंने लॉजिक गेट आपको बताया था, लॉजिक गेट हमारा जीरो वन की भाषा समझता है, तो हमारा ये जो इनपुट होगा जीरो वन का कॉम्बिनेशन ही होगा। और मेरा कॉम्बिनेशनल सर्किट इस बाइनरी नंबर पे कुछ ऑपरेशन क्या करेगा, कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, और ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद हमारा आउटपुट आएगा बाइनरी फॉर्म में ही, ठीक है। इसमें आएगा आउटपुट बाइनरी फॉर्म में ही आउटपुट आएगा। क्या मतलब, मेरा जीरो वन के फॉर्म में ही आउटपुट आएगा। और बीच का ये कॉम्बिनेशनल सर्किट कुछ भी हो सकता है, जैसे कि मेरा एडर हो सकता है, सब्सट्रैक्टर हो सकता है, एक्सेट्रा, ठीक है। तो उन सब के बारे में एक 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 करके हम लोग जानकारी हासिल करेंगे जो कि हमारे सिलेबस में है कॉम्बिनेशनल सर्किट। ऑलराइट, आगे चलें, ठीक है। तो मेरा सबसे पहला आता है हाफ एडर। एडर का मतलब आप समझ रहे हो जोड़ने वाला चीज कुछ है, और हाफ एडर क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हाफ एडर क्या करता है, मेरा दो बाइनरी डिजिट को ऐड करता है। क्या करता है, मेरा दो बाइनरी डिजिट को ऐड करता है और हमको एक सम और एक कैरी देता है। क्या देता है, एक सम और एक कैरी देता है। चलो, मेरे पास अगर दो इनपुट है तो मेरा नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन जीरो वन का कितना होगा, बाइनरी में बेस टू, दो वेरिएबल, दो दूनी चार, चार कॉम्बिनेशन होगा। देख लो यहाँ zero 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 one one zero और वन वन, ठीक है। हम लोग अब जीरो जीरो को ऐड करते हैं तो मेरा सम आया जीरो और कैरी कितना आया जीरो। अच्छा, आप लोगों को ये नहीं पता अभी तक कि बाइनरी में ऐड कैसे करते हैं। चलो मैं आपको बताता हूँ। पहला देखो zero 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 one one zero और वन वन। चलो सबको ऐड करके मैं बताता हूँ आपको कैसे करते हैं हम लोग बाइनरी में एडिशन। जीरो जीरो में ऐड करोगे तो जीरो आएगा, जीरो वन में करोगे तो वन आएगा, वन जीरो में करोगे तो वन आएगा। यहाँ पर अगर वन वन करते हो तो टू नहीं आएगा, क्योंकि ये डेसिमल नंबर सिस्टम नहीं है, ये क्या है, बाइनरी नंबर सिस्टम है। अगर वन वन ऐड करोगे तो आपका आंसर आएगा सम, सम आएगा जीरो और कैरी आ जाएगा इसको ऐड करने के बाद वन, तो वन क्या हो जाएगा, कैरी। यहाँ पर ये बात इंपॉर्टेंट है याद रखने लायक, ठीक है, आपको ये बात समझ में आया होगा। तो अगर हम लोग जीरो जीरो ऐड करते तो हमारा sum zero carry zero, zero one में sum one carry zero, one zero में क्या हो जाएगा हमारा सम वन कैरी जीरो और वन वन में अभी मैंने आपको बताया ये बाइनरी सिस्टम है, इसीलिए मेरा सम जीरो और कैरी वन, ठीक है। अब मेरे पास दो आउटपुट आया, एक तो कैरी का आउटपुट है और एक सम का आउटपुट है। क्या है, एक कैरी का आउटपुट है, एक सम का आउटपुट है। अगर आप सम के आउटपुट को ध्यान से देखो तो आपको कुछ दिखेगा। क्या दिखेगा, चलो दिखाते हैं। यहाँ पे देखो मेरा सेम इनपुट है, इस दोनों में मेरा इनपुट सेम है। अगर मेरा दोनों इनपुट सेम है और मेरा आउटपुट फॉल्स आ जाए, मेरा आउटपुट फॉल्स आ जाए तो ये कौन सा गेट है, ये है मेरा एक्सक्लूसिव और गेट। याद आया कि नहीं याद आया? मैंने पिछले वीडियो में बताया था। और चलो कैरी को भी समझ लेते हैं कि मेरा देखो सारा ज़ीरो है, अगर मेरा दोनों इनपुट ट्रू हो रहा है तभी मेरा आउटपुट ट्रू हो रहा है, तो क्या है ये एंड गेट है कि नहीं है? अगर हम लोग एक्सक्लूसिव और एंड को मिला दे तो हम लोग का कैरी मिल जाएगा और सम मिल जाएगा, किसमें, हाफ एडर में। चलो इसका डायग्राम बनाते हैं। चलो मेरा दो इनपुट था एक्स वाई, इसको एक्सक्लूसिव और गेट में लगाया तो मेरा क्या आ जाएगा, सम आ जाएगा, और एंड गेट में लगा दिए तो मेरा क्या आ जाएगा, कैरी आ जाएगा। आपसे अगर पूछे भैया बताओ कि हाफ एडर में कितने एक्सॉर और कितने एंड गेट यूज हुए हैं, अगर आपसे कुछ एमसीक्यू पूछ लिया जाए तो आप बताओगे एक एक्सॉर और एक ही एंड गेट यूज हुआ। ठीक है, सम के लिए एक्सॉर यूज हुआ और कैरी के लिए एंड गेट यूज हुआ। तो मैंने आपको बताया था कि सम का एक्सप्रेशन एक्सॉर में कैसे होता है, X dash Y plus X Y dash, और इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो। और कैरी तो मेरा एंड गेट है तो एक्स डॉट वाई या एक्स वाई, ये मेरा हो गया क्या, कैरी हो गया। बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों के जवाब दूँगा। ठीक है भाई, आगे चलते हैं, मजा आना चाहिए यार। चलो हाफ सब्सट्रैक्टर के बारे में पढ़ते हैं। सब्सट्रैक्टर मतलब घटाने वाला चीज़ है, ये भी हाफ सब्सट्रैक्टर है, मतलब बाइनरी डिजिट को ही घटाने की कोशिश करेगा। चार कॉम्बिनेशन एज यूजुअल, जीरो में जीरो घटाएँगे तो जीरो डिफरेंस, बोरो जीरो, जीरो में वन घटाएँगे। चलो आपको बाइनरी का सब्सट्रैक्शन नहीं पता है उसको करके बताते हैं। Zero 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 one क्या आएगा, देखो अगर यहाँ पे कोई डिजिट रहता, यहाँ से एक पैचा लेते, कैरी लेते, बोरो करते, कैरी नहीं बोरो करते, मतलब पैचा लेते, बोलते भैया मेरे पास नहीं है दो, ठीक है, तो यहाँ से अगर एक कैरी करते तो इसका मतलब क्या हो जाता है दो, क्योंकि ये बाइनरी नंबर सिस्टम है, मैंने आपको बताया है पिछली वीडियोस में कहीं ना कहीं। तो अगर ये बाइनरी डिजिट, बाइनरी, अ, मेरा सिस्टम है तो मेरा एक का मतलब दो, यहाँ पे दो आ गया तो दो में से एक घटा एक, और हम लोग क्या, अगर एक घट के आया तो ये मेरा क्या है, ये डिफरेंस है, और हम लोग बोरो कितना ले लिए हैं वन, कितना बोरो ले लिए वन, पर मेरे मन में सोचना है वन का मतलब दो है, दो में से ही हम लोग घटाव करेंगे, ये बात याद रखना। ठीक है, तो जीरो में से वन गया तो वन डिफरेंस आया और बोरो वन, वन में से जीरो आसानी से वन, बोरो जीरो, वन में से वन गया तो जीरो और जीरो बोरो और जीरो डिफरेंस। समझ में आया? ये इंपॉर्टेंट है, बस ये वाला चीज। देखो अभी भी मेरा बोरो में देखो क्या हो रहा है, ये देखो ज़ीरो ज़ीरो, ये देखो डिफरेंस में अभी भी मेरा एक्सक्लूसिव और यूज हो रहा है, सेम है सेम है, आउटपुट फॉल्स एक्सक्लूसिव और। तो डिफरेंस के लिए सेम ही गेट बनेगा, सेम ही फिगर बनेगा जैसे पहले बन रहा था। बोरो के लिए एक अंतर है कि मेरा एक इनपुट ए डैश हो जा रहा है और बाकी बी एंड गेट में लगा दे रहे हैं। इसको याद रखेंगे एक्सप्रेशन, आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेंगे तो आप उसको आसानी से बता पाएंगे। आपको कंफ्यूज करने के लिए बोल सकता है बताओ बोरो का अलजेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होता है हाफ सबट्रैक्टर में, A B, A B dash, A dash B, A dash B dash, बोलो आंसर क्या होगा, बोलोगे ए बी डैश। ठीक है, समझ में आया, आगे चलें। ओके चलो, तो हम लोगों ने पढ़ा था कि नैंड गेट एक यूनिवर्सल गेट है। क्या है? यूनिवर्सल गेट। तो इसका क्या मतलब है, यूनिवर्सल गेट है तो इससे हम लोग कोई भी अपने अलजेब मतलब डिजिटल सर्किट बना सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है, हाफ एडर भी बना सकते हैं हम नैंड यूज करके। कैसे होगा चलो देखते हैं। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हम लोग को हाफ एडर बनाने के लिए फाइव नैंड गेट यूज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? फाइव नैंड गेट यूज करना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आपसे एग्जामिनेशन में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा, पता हो हाफ एडर को बनाने में कितने नंबर्स ऑफ नैंड गेट लगेंगे, तो आपका आंसर होगा कितना, फाइव, मतलब पाँच, पच्चा, पंजा। ऑलराइट, देखो ये हमारा है फिगर, नैंड गेट को, नैंड गेट को यूज करके हम लोग सम ए, ए एक्सॉर बी और कैरी ए डॉट बी निकाला है हम लोगों ने। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, आप इसको ध्यान से देखो, आगे चले। ऑलराइट, वहीं पे नॉट भी था यूनिवर्सल गेट, इसको भी यूज करके हम लोग हाफ एडर बना सकते हैं। मेरा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन ये है, ये है, यहाँ तक पहुँचना है हमको यूज करके नॉर गेट, तो यहाँ भी हमको फाइव नॉर गेट्स लगेंगे बनाने के लिए हाफ एडर। तो मेरा क्या हुआ समरी, हाफ एडर को यूज करने और बनाने के लिए फाइव नैंड और फाइव ही नॉर गेट लगता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ऑलराइट, हाँ, और चलिए समरी दे देते हैं हाफ एडर की। Sum A XOR B, carry A B, subtractor की बात करें तो मेरा डिफरेंस कितना जॉड में ही, और बोरो क्या मेरा ए डैश बी। ऑलराइट, समझ में आया, याद रखेंगे। आगे चलें, ठीक है, चलो अब हम लोग फुल एडर की बात करते हैं। तो देखो हाफ एडर में क्या कर देते हैं हम लोग, टू डिजिट को ही ऐड कर देते हैं। यहाँ पर हम लोग थ्री बाइनरी डिजिट को ऐड कर सकते हैं हाफ एडर में, यही एक डिफरेंस है। ठीक है, देखो मेरा इनपुट होगा एक्स वाई जेड, तीन इनपुट, एक होगा मेरा कैरी, एक होगा मेरा सम। चलो जोड़ते हैं, zero plus zero plus zero तो जीरो ही आएगा सम, और कैरी भी zero. Zero plus zero plus one, sum one, carry zero.
हम्म चलो। Zero plus one plus zero तो मेरा सम कितना? One carry zero. Zero plus one plus one, देखो यहाँ पे वन वन है तो मेरा सम ज़ीरो आएगा और कैरी वन आएगा, मैंने आपको बताया। One plus zero plus zero, sum one carry zero. One plus zero plus one तो मेरा sum zero carry one. One plus one plus zero तो वन वन कितना? ज़ीरो सम और कैरी वन। और इस लाइन को देखो तो मेरा तीन ऐड करना है वन, तो देखो वन वन ज़ीरो कैरी पहले से वन और इसको ऐड करो ज़ीरो वन वन, तो मेरा सम वन और यहाँ का एक कैरी यहाँ पर वन। समझ में आया? ध्यान से देखूं, एक बार ध्यान से देखें, फिर हम लोग इसका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, इसके सिंबॉलिक फिगर को देखेंगे कैसे बनाते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है? ऑलराइट, आगे चलते हैं। देखो हम लोगों का इसका सम एक्स जोड़ वाई जोड़ जेड, मतलब एक्स और जो एक्सक्लूसिव और जो होता है वही मेरा एक्स प्लस वाई और ये जेड मेरा होगा। ठीक है, इसका सम होगा। और कैरी की बात करो तो कैरी आपका क्या हो जाएगा, X Y plus X dash Y plus X Y dash और इसका ब्रैकेट और एक जेड। आप इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ ले जाते। चलो आपको कंफ्यूज करने के लिए हो सकता है ऐसा ऑप्शन नहीं दे, आपको ये वाला ऊपर वाला ऑप्शन दे, तो आप इसको एक बार ध्यान से देखो, पीछे से देखो। एक्स वाई जेड किसी में कॉम्प्लीमेंट नहीं है, X Y dash Z dash दो में कॉम्प्लीमेंट है, इसमें भी दो टर्म में कॉम्प्लीमेंट है और इसमें भी दो टर्म में कॉम्प्लीमेंट है। तो आप वन एट टाइम दो में कॉम्प्लीमेंट करो और एक last term X Y Z सीधा लिख दो, आप ऐसे याद कर सकते हो। और सी को, कैरी को कैसे याद कर सकते हो, X Y plus X dash Y plus X Y dash into Z, ऐसे करके याद कर सकते हो। दो बार लिखोगे आपको याद हो जाएगा। ये देखो क्या मैं के मैप के थ्रू इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश की गई है। ठीक है, देखो कैसे समझाते हैं। देखो अगर हम लोग, चलो इसको एक बार इरेज करते हैं। चलो अगर ये मेरा ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, इसका इक्विवेलेंट है चार है, पाँच है, छः है, सात है। ठीक है, ये मेरा हो गया बॉक्सेस के नंबर। ठीक है, मेरा क्या है, तीन वेरिएबल है तो तीन बॉक्सेस होंगे, आ, मतलब तीन वेरिएबल है तो आठ बॉक्सेस होंगे। कैसे होगा, आ, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यहाँ पे जीरो लिखो, ठीक है, यहाँ पे वन लिखो, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे सेवन। देखो सम में वन में वन है तो वन लिखा मैंने, टू में वन है तो वन लिखा मैंने यहाँ पे, उसके बाद फोर में वन है तो वन लिखा यहाँ पे मैंने, उसके बाद मेरा सेवन में वन है तो सेवन में वन लिखा मैंने यहाँ। क्या वही है कि नहीं है? है सेम है बस। अब देखो यहाँ पे हम लोग कोई भी डायगोनली तो क्लब करते नहीं है ऐसे करके, नो, तो ऐसा हम लोग कहीं कंबाइन नहीं कर पा रहे, तो इसको इंडिविजुअली ले लेंगे, ले लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो वहीं से हमारा ये एक्सप्रेशन एस इक्वल टू आ जाएगा। सम की बात करें तो यहाँ भी मैंने उसी तरह हम लोगों ने किया है और अपने रिजल्ट पे पहुँच चुकी। के मैप को यूज करके हम लोग अपने एक्सप्रेशन को रिड्यूस कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखो मेरे सम के लिए क्या होगा, एक्स जोर वाई जोर जेड होना चाहिए, होना चाहिए। तो हम लोग पहले एक्स और वाई निकाल लेते हैं, तो उसके लिए एक एक्सक्लूसिव और गेट का यूज हुआ एक्स वाई, यहाँ तक मेरा आया रिजल्ट, क्या यहाँ तक। अब हम लोग जेड को लेते हैं और जेड को एक और एक्स और में लगाते हैं, तो ये आ गया मेरा एक्स और वाई और जेड, ये आ गया मेरा सम, ठीक है। वहीं पे कैरी की बात करें तो कैरी में मेरा X Y X dash Y X Y dash और इसके साथ जेड था एंड में, तो एक तो और गेट यूज होगा, फाइनल है। यहाँ से एक्स और वाई आया मेरा इस एंड में, एक्स वाई आया। उसके बाद मेरा यहाँ से क्या आया, यहाँ से एक्स और वाई, मतलब ये वाला टर्म, ये वाला टर्म तो जॉर्डिंग गेट का है। यहाँ से जो आया पहला मेरा इसमें गया एंड में, ठीक है। उसके बाद हम लोगों का एक जेड भी आया यहाँ पर, और दोनों मिलके क्या हो गया, यहाँ पर कैरी बना दिया और मेरा लास्ट में एक्सप्रेशन ये वाला आया, ठीक है, समझ में आया होगा। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए, बताओ, सॉरी, बताओ कि फुल एडर में, फुल एडर में कितने नंबर्स ऑफ जॉर गेट हैं और कितने नंबर्स ऑफ एंड गेट हैं और कितने नंबर्स ऑफ और गेट हैं, तो आपका आंसर होगा एक और गेट, दो एंड गेट और, और दो जॉर गेट। इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, आपके एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं तो इसको ध्यान से देखेंगे, ठीक है। समझ में आया ये सब, ठीक है। देख लो एक बार क्या क्या पढ़ा, half subtractor, half subtractor, half adder, half adder, half subtractor, combination circuit का टाइप है, नैंड गेट को यूज करके बना सकते हैं, नॉर गेट को यूज करके बना सकते हैं। फुल एडर में तीन डिजिट ऐड होता है। उसके बाद हम लोगों ने के मैप यूज करके इसके एक्सप्रेशन को डिड्यूस करने की कोशिश की। उसके बाद कितने numbers of XOR gate, AND gate, OR gate use होते हैं ना फुल एडर, उसको आप लोगों ने समझा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो हम लोग पढ़ते हैं किसके बारे में, पैरेलल एडर के बारे में। तो पैरेलल एडर का क्या यूज है, ठीक है, देखो क्या बोलता है, a single full adder perform the addition of two one bit numbers and input carry, ठीक है, ठीक है, मतलब इनडायरेक्टली तीन डिजिट यूज करता है binary digit. But a parallel adder is a digital circuit capable of finding the arithmetic sum of two binary numbers. क्या बोल रहा है, ध्यान से देखो, sum of two binary numbers कौन कर सकता है, पैरेलल एडर कर सकता है कंप्यूटर, ठीक है, that is greater than one bit in length by operating on corresponding pairs of. आप ये समझो बाइनरी नंबर से ऐड करेगा कौन, पैरेलल एडर, ठीक है। और ये चीज इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, इसको याद रखो, नोट करके लिखो इसको, एन ओ टी ई ऐसा करके बड़ा सा, क्या N bit parallel adder requires N full adders to perform the operation, ठीक है। आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मेरा चार बिट का पैरेलल एडर है तो बताओ इसमें नंबर ऑफ फुल एडर्स कितने यूज होंगे, तो आपका आंसर होगा फोर ही फुल एडर्स यूज होंगे इसको बनाने के लिए, ठीक है, समझ में आया होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे देखो इसका डायग्राम है पैरेलल एडर का, क्या है कि मेरा दो, अ, डिजिट है A one A B one और एक कैरी इनपुट है, इसको मैंने फुल एडर में डाला, यहाँ पे सम आया, यहाँ से कैरी, इसके आगे वाला फुल एडर में गया सेम सेम, फिर यहाँ पर और डायरेक्टली सी आउट यहाँ पर, तो कैरी आउट और सम यहाँ पे एन टाइम्स, मतलब अगर N number of, N number of bits है तो N number of full adders use हुआ है, देख लो, समझ रहे हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और parallel adder sum of two binary numbers को, अ, sum of two binary numbers को कंप्यूट करने के लिए यूज किया जाता है। और अगर मेरा एन बिट का पैरेलल एडर है तो हमको एन फुल एडर्स चाहिए ही चाहिए होगा, कोई दिक्कत नहीं, समझ में आया, हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ क्या कर लो, सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, और प्लीज़ लाइक द वीडियोस और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कि इन एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं बिना टाइम गवाए। यार अगर इधर उधर टाइम गवाओगे तो आपको एमसीक्यू बनाने के लिए उतना टाइम नहीं मिल पाएगा, इसीलिए क्या करो, जल्दी से जल्दी अपने थ्योरी को क्लियर करो हमारे वीडियोस के थ्रू और एमसीक्यूज पे लग जाओ। हम लोग एमसीक्यू का सीरीज भी आपके लिए लाएंगे ही लाएंगे, ठीक है। So thank you so much, आप हमारे साथ बने हुए हैं, हमारे वीडियोस को देखते हैं, इंकरेज करते हैं और इसी तरह और भी कीजिए। हम लोग आपके लिए बहुत सारा मेहनत करते हैं ताकि आपका एग्जामिनेशन क्लियर हो और आपको एक जॉब मिल सके। So thank you so much once again for watching this video. Bye bye और टेक केयर। ऑलराइट, चलो ठीक है, बाय।